टाउन के दुनिया की फैमस एक्टर पर्ल वी पुरी इस वक्त मुंबई पुलिस की हिरासत में है दरसल बीते शुकरवार की रात मुंबई पुलिस ने पॉक्सो एक्ट के तहट पर्ल को ग्रफतार किया था पर्ल पर एक बहुत बड़ा और कंभीर आरोप लगा है पर्ल लगातार मुसीबतों में फसते हुए देखे जा रहे हैं इस दोरान देखा जाए तो टीव इंडिस्ट्री और फिल्म इंडिस्ट्री के सितारे पर्ल के करीबी दोस्त और उनके चाहने वाले उन्हें सपोर्ट करते हुए देखे जा रहे हैं और साथ ही साथ कई राज भी खोलते हुए नजर आ रहे हैं वल बताना चाहेंगे आफ सभी को कि हाल ही में परल की बेगुनाही के तीन बड़े सबूत मिले हैं हमारी इस रिपोर्ट के जरिये हम आपको बताने जा रहे हैं क्या है ये सबूत जिनके जरिये परल को बेगुना स्ताबित किया जा सकता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर CCTV फुटेज के बारे में CCTV लगा हुआ था उस CCTV फुटेज को खंगाला जाएगा जिसमें परल की बेगुनाही का सबूत मिलेगा वही इतना ही नहीं बताना चाहेंगे आप सभी को कि वैनिटी वैन के अंदर परल के साथ बच्ची गई थी लेकिन बच्ची के साथ साथ उनकी मेड भी वैनिटी वैन के अंदर गई थी जिहां बच्ची की मेड उनके साथ ही मौजूद थी और दूसरा बड़ा सबूत है बच्ची की मेड बच्ची की मेड से भी पूछताच की जाएगी ऐसे में देखा जाए तो दो बड़े एहम सबूत मिले हैं CCTV फुटेज और बच्ची की मेड वल इसी के साथ साथ बताना चाहेंगे आप सभी को कि बच्ची की मा ने भी खुलासा किया था कि मेड ने भी उस दिन देखा था कि ब साथ भर वह हर दिन की तरह खेलती भी रही थी और इस मामली में तीसरा बड़ा सबूत है FIR और मेडिकल रिपोर्ट जी हां FIR में परल का नाम नहीं लिखा है वहीं इसी के साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि परल से मिलनी की दो दिन बाद ही बच्ची का मेडिकल एक्जाम परल की बेगुनाही को साबित कर सकते हैं ये तीन बड़े सबूत कहीं ना कहीं बच्ची के पिता के जूट की तरफ भी इशारा करते हैं परल जो की टीवी इंडोस्टी के जाने माने स्टार है और उन पर ये गंभीर आरोप लगा हुआ है ऐसे में देखा जाए तो परल मा झाल